गाइज आप जानते हो आज के समय में ज़्यादातर लोग करते क्या, अगर उन्हें कुछ search करना होता है तो सिंपली जो google को ओपन करते हैं ना, यहाँ पर जो है टाइप करके जो है search करते हैं, मतलब कि लिखने के बाद जो है search करते हैं। लेकिन गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ कि आप जो google की मदद से किसी भी फोटो या image को जो है search कर सकते हो। मतलब कि वो फोटो चाहे आपने कहीं से डाउनलोड की है या फिर जो फोटो कहीं से जो आपने क्लिक किया अपने मोबाइल फोन के कैमरे से, आप जो उस फोटो या image को जो इजीली जो है search कर सकते हो। मतलब कि जो उस फोटो में उसके बारे में आप जो है google पर जो है search कर सकते हो। तो गाइज अच्छे से समझने के लिए आप जो इस वीडियो को एंड तक वॉच करना, और अगर वीडियो जरा भी इन्फॉर्मेटिव लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना। तो हे व्हाट्सअप गाइस, मैं सोनू और आप हो only about technology YouTube channel. तो चलो वीडियो शुरू करें। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किसी भी फोटो को जो है google की मदद से जो है कैसे search किया जाता है। तो गाइज सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको जो है कोई भी एप्लीकेशन जो है डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। मतलब कि आपको जो है प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल नहीं करना। विदाउट एप्लीकेशन इंस्टॉल करे भी जो आप किसी भी फोटो को जो है search कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए गाइज मैं जो है अपने मोबाइल फोन की गैलरी को जो ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं जो इस फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। तो गाइज आपको दिखाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर जो कुछ फोटोज को जो है डाउनलोड किया हुआ है और कुछ फोटो को जो है मैंने अपने फोन के कैमरे से जो है क्लिक किया हुआ है। तो गाइज फोटो या image को search करने के लिए आपको करना है क्या है, मोबाइल फोन की गैलरी में आने के बाद उस फोटो का आपको जो ओपन कर लेना है जिसको भी आप search करना चाहते हो। तो गाइज मैंने जो इस फोटो को ओपन कर लिया एग्जाम्पल के लिए। अब गाइज मुझे नहीं पता कि ये क्या चीज है, इस फल का जो है क्या नाम है, तो मैं जो इसे search करना चाहता हूँ। तो search करने के लिए गाइज आपको करना क्या है, आपके पास किसी भी ब्रांड का मोबाइल फोन है तो यहाँ पर गाइज मोबाइल फोन की गैलरी में आने के बाद फोटो को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर जो एक सेंड वाला एक share वाला बटन जो है एक ढूंढना होगा आपको। फॉर एग्जांपल गाइज मेरे फोन में जो है बॉटम में यहाँ पर share वाला एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। आपको सिंपली अपने मोबाइल फोन में एक share वाला बटन जो है search कर लेना है अपने मोबाइल फोन की गैलरी में फोटो को ओपन करने के बाद। तो मैं जो इस share वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ एंड गाइज यहाँ पर आपके सामने जो काफी सारी एप्लीकेशन जो है आ जाती है। तो आपको करना है क्या, यहाँ पर आपको जो search image को जो search करना होगा। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो google, ये जो है google की तरफ से ही जो हमें देखने को मिल जाता है ऑप्शन। और इस एप्लीकेशन का नाम है search image. गाइस ये जो एप्लीकेशन है ऑलरेडी आपके फोन में जो इंस्टॉल होकर आती है। तो आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, इस वाले एप्लीकेशन पर जो है क्लिक कर लेना है search image पर। जैसे मैं search image पर क्लिक करता हूँ तो गाइज आप देख सकते हो मेरे सामने जो है रिजल्ट आ चुका है। इस फ्रूट का क्या नाम है वो जो है मेरे सामने जो है यहाँ पर शो हो चुका है। इस फ्रूट का नाम देख सकते हो आप, कीवी है। एंड जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो गाइज और भी डिटेल जो है आप इस फ्रूट के बारे में जो है देख सकते हो। इसी तरीके से गाइज मैं इसको जो बैक कर लेता हूँ एंड यहाँ से फिर से बैक कर लेता हूँ। गाइज सेकंड एग्जांपल के लिए मैं जो इस फोटो को जो ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मुझे नहीं पता कि इस फोन का नाम क्या है, मतलब कि ये जो है एप्पल का कौन सा फोन है, इसका जो मॉडल है क्या है। और गाइज मुझे जो इस फोन का जो है मॉडल जानना है तो उसके लिए मुझे करना क्या होगा गाइज, आपको सिंपली करना क्या है, आपको जो share वाले बटन पर फिर से क्लिक कर लेना है एंड यहाँ पर आपको फिर से जो है search image पर क्लिक करना होगा।
एंड गाइज आप देख सकते हो इस एप्लीकेशन ने जो है इस image को जो है search करके जो है दिखा दिया है कि इस फ़ोन का जो है क्या नाम है। इसने सिर्फ बैक पैनल को जो है search किया है एंड यहाँ पर iPhone टेन आर जो है मॉडल शो हो चुका है। एंड यहाँ पर जो है इसके कुछ इमेजेस भी जो आप देख सकते हो। एंड गाइज इसी तरीके से आप जो है फेमस किसी सेलिब्रिटी या किसी पर्सन को भी जो search कर सकते हो, मतलब कि उसकी जो photo को जो है search कर सकते हो। एंड गाइज थर्ड एग्जाम्पल के लिए मैं जो इस photo को ओपन कर लेता हूँ। एंड मुझे नहीं पता ये पर्सन कौन है, इनका नाम क्या है और इनकी जो है बायोग्राफी क्या है। फिर से आपको share वाले बटन पर क्लिक करके search image को आपको जो है search कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको जो search image पर क्लिक कर लेना है। एंड गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो इस google search ने जो है इस image को search करके यहाँ पर नाम जो है शो करा दिया है। जो ये पर्सन है इनका जो नाम यहाँ पर जो टॉप पर आ चुका है श्री नरेंद्र मोदी जी। गाइस जैसा कि आप जानते हो ये जो है भारत के प्राइम मिनिस्टर है, इनको हर कोई जो है जानता है। लेकिन गाइस मैंने एग्जांपल लिए आपको जो है इस image को जो search करके शो कराया है। गाइस अगर आपके मोबाइल फोन में आपको जो है search image का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली जो है प्ले स्टोर से google लेंस एप्लीकेशन को जो इंस्टॉल कर लेना है। लेकिन गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये हर एक Android में जो है ऑलरेडी जो है इंस्टॉल होके आता है, बट फिर भी अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको जो है google लेंस को इंस्टॉल कर लेना है। तो फिर बस आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करो और ऐसी हेल्पफुल वीडियोस के लिए मेरे चैनल subscribe करें। तब तक के लिए good bye and take care.